है लो आइस चलिए ओश शुरू करते हैं आपकी क्लास 12 की बुक फिलेमिंगों का चैप्टर नंबर टू तो इस चैप्टर का जो टाइटल है वह एद लॉस्ट इस्प्रिंग पर बेसिकली ना इसुविफ हलती है जो 18 नहीं है की यह सावन का चले जाना लॉस्ट मतलब ख чувन इस मतलब शावन कर चले जावन इसका मतलब नहीं है इस चैप्टर का मतलब है बचपन का खौजाना मिदिस का खौजाना अब कैसे खोना चैप्थर पिस पहला पाथ है आपका रैग पिकर्ष के ऊपर रैग पिकर्ष यानि कूड़ा उठाने वाले गार्बेज कलेक्टर तो इस चैप्टर का जो में करेक्टर है वह एक छोटा बच्चा जो एक रैग पिकर है जिसका नाम है साहिब ए आलम तो शुरू करते हैं पार्ट फ़स्ट पार सेकंड लम अगली वीडियो में देखते हैं, तो पार्ट फ़स्ट में होता क्या है जो राइटर हैं वह हम बताते हैं इस चैप्टर की तो तीम क्या है पहली जो तीम वह अपने घर के सबसे बड़े होते हैं कि वही अरणिंग मेंबर होते हैं तो आपको यह बताना चाहती है कि उनका होने है घरिभी दूसरा है कि अरे दिशं किता ओ सबिए सब्सक्राइब रिप्लक पोड़ा रुक्राइब या ज़िए पिता हुआ कई त्रएडीशन को लेकिए अब जो इसकी तीसरी थीम है वह आपकी एक्सप्राइटेशन ऑफ स्लम ड्वेलर्स एक्सप्राइटेशन मतलब शोचन होना परिशान करना सलम जुग्ई डवल्रंस मतलब रहने वाले तो जो जुग्यों में रहते हैं उनकी जिंदकी कैसी होती है क्या उनकी जिंदगीयों में अधर हैu छेप्टर की समणीक बात करता हैं समरी में है तो हमारे दो मेरे करेक्टर हैं पहला साहईले ऐलम जो हमारा बच्चा कोड़ा उठाने वाला है और रह syng उन्सिंट के नाम आप को या Padrao तोалась जो यह बताती है कि मैंने अपनी जिंदगी में बहुत लोग देखें बहुत गरीब देखें लेकिन जब मैं दिल्ली रहने आई तो मैंने क्या देखा कि जो मेरा फ्लेट है उसके सामने से रोज कुछ बच्चों का जुन्ड निकलता है कुछ बच्चों का जुन्ड निकलता है ग्रूप ओफ बॉइज वॉज आलवेज सीन इन फ्रंट आफ माइज और वह पता नहीं क्या करते हैं कुछ ना कुछ डूंडते हैं इसा एक इसको कोई खजाना को ट्रेजर छपा हुआ है कोई ठैजर चुपा हुआ है वर्ड याद रखेंगे ट्रेजर एकस्ट्रेक्ट आता यहां से तो sometimes I feel like that there is a treasure in the heap of garbage, heap of garbage, garbage के धेर में, तो यह सोसती हैं पता नहीं क्या करते हैं बच्चे, इस garbage के धेर में, इस कूड़े के धेर में कोई थजाना ढूरते हैं क्या, अब वो रोज देखती हैं इनको आते हुए, एक दिन होता क्या है, यह इन बच्चों को ना पकड लेती है अब पकडने के मतलब ऐसे नहीं चुड़े लें तो पकड लिया, पकडने के मतलब उनसे पूछती है, हाँ वही, क्या डूर रहे हैं उसमें, तो सब एक दूसरी तरफ देखते हो, तीन चार बच्चों कर जोंड एक दूसरी तरफ देखता है, तो साहिवे आलम, यहिर न मिलते, समटाइब्स आई फाउंड रुपी इन दा गार्वेज, कभी-कभी मुझे इस कुड़े में पैसे मिल जाते हैं, और यही आपके इस चैप्टर के पार्ट अवन का टाईटल है, समटैर्स आई फाउंडर रुपी इन द गार्वेज, और यही आपका Most important extract है, कि मुझे कभी-कभी ना कुछ पैसे मिल जाते हैं कभी एक रुप्या ऑट मैडम जी कभी-कभी मुझे स्वने के शिख्र भी मिल जाते हैं। पर इसल के श्वने का टुकड़ा नहीं है शोने के टुकड़ा का मतलब है तुर गयुक्तों सुर्पे समस noong एक और वर्थ ऑफ गोल्ड अब जब वह बास सुनती है वह शौक रहाती है कि छोटा सा बच्छा क्या कहा रहा है कि मतलब सिक्ख्य वह सोना इसके लिए अब वह पूछती है वह अस्लेक्रस का रीजन जानना चाहती है कि बच्चा ऐसे क्यों कहा तो पूछती है आते क्यों तुम्हें कोड़ा उठाने के लिए कि मैडमजी ममी पापा कहते हैं कि हमारे पेरेंस ब्याशते है कि अब उठाने के लिए अब उन्हें logisch सुन आता है लोग यह बच्छे का मन नहीं आने का वह पूछती है तुमारा मन करता आने का नई जी हमारा मन नहीं करता आने का कामदके पैसे के चक्षा आ रहे हैं लेकिन प्तुमा फ् дальше यह पईवर्ट को बेजसे और जो कुछ भी हुबकों करने के बाद मिलता है वही इनके लिए इनके लिए नहीं但 पैर LG के लिए क्यों कि इसी से यह अपने घर का लाइवलि हुड जीवन आपन यानि अपने घर का खाना पीना चलाते हैं इसके बाद वो यह पूछती है इंसे कि अच्छे यह बताओ तुम रहते का हो मैडम हम रहते हैं सीमापुरी दिल्ली में तो सीमापुरी आप लोग जानते है दिल्ली का एक दस किलो बारा किलो मिटर की रेंज के एक एरिया है जहां पर सबसे बड़ी स्लम ड्वैलिंग पाई जाती है जुक्गी में रहने वाले लोग पाई जाते हैं और उनका जो में प्रोफेशन है वो है कूढ़ा एकटा करना तो अब होता है यह थोड़ा और जा ज्यादातर लोग हैं यह refugees रिफ्य। मतला होता है वो लोग जो के टाइम पर बीच में रहे हैं इंडुस्तान जा पाई पाई जा पाई जा पाई तो अब यह सोचती है कि अच्छा यह लोग अगर रिफ्यूजी है तो साहिप को पता होगा वह साहिप से पूस्ती है कि साहि तुमको याद है कुछ ढाका बंगलादेश के बारे में कि तुम वहां से क्यों आगे थे मैडम जी मुझे यह तो याद है कि हम वहां से इसलिए आगे थे वहां बहुत बड़ा तूफान आया था स्टॉर्म आया था हमाँ पर और इस स्टॉर्म की वज़े से ना हमारा सब कु लिए तो हमारे घरवाले यहां पर आ गए अब कब क्यों कैसे यह मुझे नहीं पता वह कहती है ठीक अब होता क्या है यह एक दूसरे के रख धीरे-धीर होने लगते हैं इसके लिए वर्ड है वहत अच्छा दे बिकम वैल एक्क्विंटिड एक्क्विंटिड का मतला होता ह पहचान बनना फैमिलियर होना दोस्ती होना तो बहुत अच्छे से एक दूसरे को जान जाते हैं तो जो अनीज जंग है वह साहिब से पूछती है अच्छा साहिब एक बात बताओ तुम पेटा स्कूल क्यों नहीं जाते मैडम जी जाओं कहां से पैसे नहीं है पैसे हैं मेरे पास वो पूछती है अच्छा अगर मानलो मैं तुम्से कहूं कि मैं स्कूल खोलूगी तो तुम पढ़ने가지 स्कूल को जो अब वो क्या कहते है ठीक है मैं तुमसे आज एक प्रॉमिस करती हूं कि अगली बार जब तुम मुझे मिलो यह तो मैं तुम्हारा एड्मीशन करा दूनी लेकिन यह बात राइटन मजाक में कही थी इन जोकिंग ली वह यह देखना चाहती थी यह सिर्फ कुड़ा उठाने में मस्त है या फिर यह पढ़ना भी चाहते हैं कि फिरने वंदेवां टू कि टॉट औरका दियर इंडाल्ज इन गेंटिंग के रीट्टिंग काछी तो में अगली बार ड्रीयगर स्य३ोनैं को अब यौन्ने मैद लुह प्लूने गोली वाला जाना सामना ढूमा शामना गोलॉट सब्सक्राइव पहला सवाल मैडम जी कब से आना है स्कूल जैसे ही अनीज जंग ये बात सुनती है वो शर्म से पानी पानी हो जाती है उन्हें ऐसा लगाता कि यह तो लफंगे हैं यह वैगा बॉंड वैगा बॉंड को लफंगे मुसाफिर दर्सफर गूम रहें मौल मस्ती में गूम रहें कोई मतलब न लेकिन मनीवन क्या सोचती है कि तब प्रॉमिसेज इन दिस ब्लीक और अन्रियल वर्ड और मेंट तू भी ग्रोकन मतलब वर्ड है ब्लीक ब्लीक कमत होता अन्रियल अन्रियल मतलब माया भी यानि यह जो पूरी दुनिया है ना यह ढौंग कर रही है डिप्लोम ऐसी कर रही बस्तब्लिय है अपने अपसे ही कि प्रॉमिसेज जो होती है जो हम एक दूसरे से करते हैं इस माया भी दुनिया में यह सारी प्रॉमिस तोड़ने के लिए वनी है तो मैंने अगरे प्रॉमिस कर दी और तो मैंने कुछ गल्लत नहीं करा हुआ कि है इसके बाद जब इनका अ आप साहिब ए आलम इसका मतलब क्या है अजी पता ना मेडम जी मुझे नहीं पता मेरे नाम का मतलब क्या है वो शौक रह जाती है शौक एकदम वो यह सोचती है कि आज साहिब ए आलम साहिब मतलब किंग राजा कि यह मतलब काद दुनिया का आलम इस ब्रह्माद दुनिएकर ब्रह्माद कर दा कीली युनिवर्स तो यह सोचती है अगर इस बच्चे को अपने नाम HER relationships पता लग गया अ कि मेरे नाम का मतलब है दुनिया कर गृद्त करेंगा है क्या पर शौक लगता है अब वो करती क्या है उस चार-पांच गुरूप के जो बच्चे होते हैं उनसे एक सवाल पूछती है कि यह बताओ तुम लोगों ने चपल क्यों नहीं पहनी कि यह बताओ चपल क्यों नहीं पहनी तो एक लड़का होता है छोटी सी हाइट का होता है वह कहता है मैडम जी मेरी मम्मी ने चपल उस पर रखी है सेफ पर अलमारी पर और शेल्फ के उपर ने सजा रखी है चपल मैं मांगता हूं देती नहीं को जैसे भर का अपना रिप्लाई आपने बाद कहता है मैं चपल निए तो दूसरे जूट लाई कि यह जूट बोल रहा है चपल है इसकी मम्मी देती पर मीरिक भी जाता है मिरी मम्मी चपन लीएं तो यहां से राइटर जो होती है वो सब को अब्जर्व करती है दूसरे लिड़के से पूछती है तूने क्यों नहीं पहनी चप्पल वो क्या कहता है मैंडम जी मेरे पहनी है चप्पल मैंने घरवालों से कहा चप्पल दिला दो और दो दो आजिए देख देख वी दूनोट है नफ मनी घरवालों नहीं वहाँ आउन हमारे पास कैसे नहीं है फिर वो तीसे से पूछती है कि भई यह तूने क्यों नहीं पहनी चप्पल तो वो क्या कहता है मैं I do not put on the sleepers because no one at my home puts on मैं इसी नहीं नहीं पहनता क्योंकि मेरे तो इन सब की बातों को सुनने के बाद वह एक कॉंकुलूजन पर पहुंचती है और वह कॉंकुलूजन होता क्या है वह यह बताती है अपने आपको ही कि कुछ वच्चे तो ऐसे हैं जो सच में गरीब है यानि few are really poor कुछ वो है जो सच में गरीब है जिनके पास पैसे नहीं है वह सच में गरीब है वह जिनकर रीजन यह थे कि भई हम जो है किसी नहीं पहनते क्योंकि हमारे खांदान में आस्ते किसी नहीं पहनी यह क्या कर रहे हैं एक ट्रेडिशन को फॉलो कर रहे हैं तो चपल क आपके ट्रेडिशन का टॉपिक आगया और जो पहला बच्चा था जिसने बात बोली कि मेरे पास है मेरी मम्मी नहीं देती जो जूट बोल रहा था वह बच्चा सिंपैथी मांग रहा था सिंपैथी सिंपैथी का मतलब होता है किसी से दया भाव की उम्मीद रखना यानि म लेटिया किसीना पैसे पैसे थे मैरे पास मैंने मंगे लिए उसमें देदी में क्या अबहुत जाद शाल रहा था यह बच्चे चले जाते हैं तो राइटर जो है याद करती है अपने अपने अपराने टाइम की बाते वह यह याद करती हैं कि कई साल पहले वह उड़ीशा तो उडीसा में क्या हुआ यह मंदिर में गई और उस मंदिर में क्या देखा एक बच्चा है जो मंदिर के पुजारी का बेटा है यह प्रीस्ट प्रीस्ट है दसन and that son was praying in front of God तो वो पुजारी के बेटा भगवान के आगे हाद जोड़ कर खड़ा था और कह रहा था हे भगवान मुझे चपल चाहिए मुझे चपल दिला दो बस अब इसके बाद वो दूसरे बच्चे को देखती है तो वो जो दूसरा बच्चा होता है वो क्या कहता है भगवान मैं चपल बहार Lane लें चाहिआ है कि जब मैं तीस साल बाद फिरस्ल की पिज़ी गई उड़ीपी उड़ीक समय orी सामय인데 पहले हुआ प्रीष्ट वाला जहां बेटा जो था एक चप्पल मांग रहा था और दूसरा यह कहरा तक होना जाए तो यह बता दिए मैं 30 साल वाजब हो वापस गई सेम मंदिर में तो वह दोनों बच्चे मैंने वहीं देखे इन दोनों की प्रेएर्ज ऑने फुल्फिल हुई इन दोनों की प्रेएर्स बहगवान ने सुन लेकिन पता नहीं से कितने लाख़ों लोग हैं जिनकी प्रेयर्स आज तक फुल्फिल नहीं हुई और उसका एक एक ग्जम्पल क्या है दा ग्रूप ओफ डैट रैग पिकर्स वोग्रूप जिनके साथ रोज मिल रही थी जिन में वह बच्चा था साहीव आलम तो ऐसे बच्चे हैं जो आज तक जुग्यों में हैं और आज तक उनकी किसी नहीं सुनी यहां सिर्फ भगवान का मतलब नहीं है यहां मतलब किसे है गवर्मेंट से इसलिए बहुत अच्छा वर्ड लिखा है थीम में एपस्प्लॉइटेशन और स्लम ड्वेलर्स शोशन होता है इनका इनके लिए कोई कुछ नहीं करता तो जै ऐसे हैं जिनके पास जो छत है नम की रूफ वो टीन की बनी हुई है इसके लिए दूसरा भी वर्ड यूज हुआ है तार्पॉलिन तार्पॉलिन का मतलब होता आप आसान भाशा में समसकते है छपपर जैसे किसी ने पिन्नी डाल दी किसी ने प्लास्टिक का कवर डाल दिय हुआ तो इस तरीके के वहां पर घर बने हुए थे लोगों के वह एक नुए छूटी छूटी छ्वाप ऑन्नालियां उन्हें नालियों में से बहुत घंधी बहर हुए अब होता किया है जब आ पर विजिट करते हैं सीमापुरी में तो और युँ के बात करती हैं उनकी ला क्या रहे यह बताओ यहां पर इतनी गंदगी है कूड़ा है गटर खुले हुए हैं तो आप लोगों को हेल्थ को इस नहीं होता है तो एक लेड़ी बड़ी अच्छी बात कहती है वो क्या कहती है नो अमेनिटीज आफ हेल्थ हैंड हाईजीन आर कंसीड़ड वें वन इस हैंगरी कि मैं सहाब जब पेट में आग लगती है ना तो कूड़ा करकट दिखाई नहीं देता क्यों क्योंकि इसी कूड़ा करकट से हमारा घर चल रहा है भी दूसरा और और एक लेडी से पूछती है आपकी साड़ी ने छेद हो रहे हैं पृटी हुए है कि टैदेर्ड टुकड़ा तुकड़ा में जोड़ा रखिए जिसका आप बोलते हैं रफू कर रखिए तो क्या कहती है मैंडम भी खाने के पैसे नहीं साड़ी नहीं कहां स है कि हमारे बच्चे खाली पेट नासों है इसके बाद राइटर एक लेडी को पकड़ती है तो वह इन सो पूछती है कि अच्छा आप बताओ आपको खाने के लिए मिल जाता है कुछ राशन वगेरा चावल वगेरा तो एक लेडी का कहती है मैडम जी राशन काड़ी नहीं है अच्छा वोटर आइडी काड़ तो होगा वोट तो डालते ही हो मैडम वह भी नहीं है बहुत कम लोग हैं जिनके पास यह है राइटर का पहला कुश्चन फिर से तो आपके पास क्यों नहीं है राशन काड़ वोटर आइडी काड अब एक लेडी क्या रिप्लाइब करती है राशनकाड वोटर काड करेंगे जिनके पास है उन्हें नहीं मिल रहा हमेन तो मिलेगा इस लाय का मतलब था सरकार के उपर कि हमें सरकार भी ध्यान नहीं देती हम लोगों के उपर नेक्स्ट वह एक लेडी से पूछती है कि अच्छा आप बताइए आपका मकसद क्या है जिंदगी में कहते हमारे कोई बड़े नहीं है हम बस यह चाहते हैं हमारे बच्चे जो हैं उनके सरपर छत रहे और भूके ना मरें अब एक चीज आपको ध्यान रखनी है यह सारी चीजें जो यह लेडी बता रही है इसमें एक चीज कॉमन है गारवेज और यही हमारी राइटर जो है वो पकड़ लेती है तो वह कहती है जो आप बार बार गारवेज की बात करते हैं क्या है गारवेज पहली लेडी क्या कहती मेडम जी गारवेज का मतलब है लाइड लिःफ जिंदगी चलाना हमारे लिए जो यह रभ गारवेज यह जिंदगी है तो हम बढ़ों के लिए यह क्या है खाना बच्चों के लिए लेकिन बच्चों से अगर पूछों की कूड़ा क्या है उनके लिए क्या है का मतलब केर फिलाइफ कहीं जाओ कहीं आओ कोई रोक नहीं और इनके लिए क्या है कुड़ा इन्हेक दो रुपर मिल जातें का भी बॉच्चों के लिए लाँज पैसा जिससे अब अपना टौफी चोकलिट खाके इंजय कर सकते हैं इसके बाद वो बात करती है राइटर जो हैं कि जब मैंनों लेडी से बात करी तो मेरा जो कॉंक्लूजन था अब उनकी बाते सुनने के बाद गार्वेज के उपर मैं यह मान सकती हूं और यह 100% guarantee के साथ कह सकती ह अपने ऑप में यादि कूला इखटा करना उस को पिर अच्छी चीज में बनाने की अपने घर को चलाना अपने जायों गरीब है ना बच्चे जो है वह कूड़ा उठा रहे हैं यह यह कल आई है क्योंकि फिर से मजबूरी बात आ जाती है सब्सक्राइब इसके बाद जो राइटर है वह अपने घर चली जाती है और बहुत उदास होती है तो कुछ से दिन बाद उनको साहिब आदम फिर से दिखाई देता है तो साहिब से पूछती है अच्छा साहिब बेटा मुझे बात बताईए आप कि यह जो आपके पैरों में यह आज से पहले तो नहीं थे अब कहां से आए तो साहिब क्या कहता है मैंडम वो एक बराबर में पार्क है ना there is a park nearby वेर दर रिच मैं प्ले टैनिस वहां पर वह कुछ हमीर आदमें पता नहीं क्या वाल्ले वल्ले से लेकर ना खेलते रहते हैं तो उन मेंसे एक दिन हम वहां खड़े वो बाहर देख रहे थे पार के पार खड़े उपने लोग देख रहे थे तो एक अंकल ने मुझे बुलाया और बोले कि बैटा ये ले लो ये मेरे बेटे के जूते हैं और इसमें बस एक छेद हो गया इसलिए मेरे बेटे ने जूते नहीं पहने राइटर ने जब बास सुनी तो वो शौक हो गई और उनके दिमाग को पहला पहला जो थोट आया वो क्या था कि किसी अमीर आदमी के एक बेटे ने वो जूते क्यों फेंग दिया क्योंकि सिर्व उसमें एक छेद था होल एक होल था लेकिन लेकिन इस बच्चे की साहिव आलम कि जिंदगी में जो च refresh है शायद हो जूता ये चीद भर दे वो जो जूते में था जिसको किसी ने भेंक दिया और शाहिक को दे दिया अब साहिव की सिन्दगी में एक छेद नहीं है क्पड़ा नहीं इह बहुत च्छेदे स्की जिद एक いた एक ज्ट ने बर दिया आ ओल्स इसको जूते देगे किसी लोगे पैरों में कम से कम जूते तो यह तो छेद था यह तो कम होगा तो जो राइटर है अनीज जंड अब यह साहिव आलम को बहुत दौाएं देती है और उस आदमी को भी बहुत दौाएं देती है फिर पूछती है अच्छा साहिव यह बताओ तो अच्छा यह बताओ तुम खेलते हो टैनिस मैड़ा हम कहां खेलेंगे टैनिस पूरे दिन को पूड़ा उठाते हैं फिर जब हमें कभी को बाद टाइम मिलता है तो उस ताइम या तो वो लोग टैनिस खेल रहे होते तो जो गार्ड है वो हमें अंदर अलाव कर देता है और हम जूलों पर जूल लेते हैं क्योंकि चिड़ी अब अल्ला खरीदने का पैसा हमारे पास नहीं है वी डू नोट है नफ मनी तू बाई दोस एकुपमेंट्स तू प्ले टैनिस हमारे पास वह साधन नहीं है वह रिसोर्स नहीं है कि हम उनको खरी सके और खेल सके अब र अगर यही बच्चा साहिब आलम जिसका नाम अपने काम से अलग है अगर यही किसी अमीर आदमी घर पैदा होता तो पता नहीं इसकी जिंदगी क्या होती चैनल ही तो इसीलिए वह कहती है कि अब यह गरीव और अमीर आदमी गरीव को दबाता है अब पूर तो यह इसकी मझबूरी इसीलिए टैनिस जो है इसकी पहुंच से बाहर है इस जिंदगी में कभी टैनिस खेल भी नहीं पाएगा अब इसका आंसर क्या है यह नहीं खेल पाएगा जिन्दगी में क्योंकि साहिए फॉलोविंग ट्रेडिशन जो थीम थी वेब आफ ट्रेडिशन पर चाल तो इसलिए साहिब कभी जिन्दगी में खेली नीपाएगा वो पूरे टांग किसमें लगा रहेगा उड़ा ठाने में जैसे उसके पापा कि यह कहता है मैंडम भूट मज़ा आता है आई है फण क्योंकि कोई रोपता ही नहीं है कहीं चले आप लो कि इसके बाद यह एंकांटर खतम होता है यह मीटिंग खतम होती है कुछ दिनों तक उन्हें साहिव दिखाई नहीं देता जो पूछ नहीं पूरुप से वो कहते है मैंडम हमें नहीं पता नहीं रहा बहुत दिन से एक दिन को इंसिटेंट्री को इंसिटेंट्री साहिब को देख लेती है तो साहिब से पूछती है अच्छा साहीब कहां जा रहे हो अब मुझे ना 800 पर मिलते हैं और मैं दुकान पर जाता हूँ टो है सब्सक्राइब डुकान पर जाता हूं मुझे लगा दिया तो मुझे 8 सब्सक्राइब मिल और जा रहा हूं दुकान पर कनस्तर लेकर चाहिक दुकान पर काम करता हूं तो लोग वह मुझे छोटु-छोटु कहके बुलाते हैं कोई साहिब छोटु कहता है तो पूछती है अच्छा साहिब क्या तूम इस नौकरी से खुष हो तो साहिब क्या क्या प्रेंट Finn क्या क्या ऍप साहिप साइलेंट एक दम एक एमूजी लिए कॉणध पर धूझत अब नसे मेट प्रेंग चाहिए फिर एक last कॉंच्टी है कि ऑग बच्चा है साहिब जो अपने कंदों पर कनस्तर लेके जा रहा है कि इंग्लिश में कैनिस्तर बोलते हैं तो एक और आसन भाशा में अपनी प्योर हिंदी पर पीपा तो जब लेके जा रहा होता है तो क्या कॉंकुलिजन पर पहुंछती है कि साहिब is no longer his own master now वो साहिब is no longer his only master यानी पहले साहिब अपनी जिंदगी का मालिक था जो मन करता था वो करता था फिंदा स्केर फ्री अब नहीं है ऐसा अब इसका एक time schedule है कि इतने बजे से इतने बजे तक I have to be there क्योंक मुझे 800 पी मिलेंगे मेरे धरवालों को मेरी जरुवत है तो आसर भाशा में जो कहना चाहती है, conclusion फो जो बताना चाहती है, वो conclusion यह है कि अब साहिब अपनी सिंदगी का master नहीं रहा, उसकी जिंदगी अब किसी और के हाथों में है, किसके? उस shopkeeper के हाथों में, उस पैसे के हाथों में, उस गरीवी के हाथों में, उस अनंने यहां तुम्हें और यह लेके जारगा है अपना लंस्ट इस्पुरिंग MOM 5 कलेके जारा साहिस पना पजब करेंगा उसको लेके यह उसको लेकर लेके जारा है घर की सिम्मेदारिया थे रेस्पोंसिब्लिटी सफ हाउस और क्लेके जारा साहिinas इसके लावा अपने कंदों पर वो जिम्मेदारियों का बोज लेके जा रहा है और क्या लेकर जा रहे हैं लेकिन हम अपना बच्पन खोके जा रहे हैं हम अपने मस्त मौला जिंदगी वाले दिन को के जा रहे हैं हमने अपने दोस्त को दिए जैसे साहिब नोगो गया कि सारे दोस्त अलग साहिब अब साहिभ एक बड़ा बन चुका है साहिव है साही विकम लड़ेस्ट लगे मैंबर ऑफिस फेमिली इवन सबसे बड़ा को ने साइव क्योंकि साइव पुझा है एप बच्चा अरए तो इस तरीके से साहिव ने सिर्फ अपना सिर्फ अपना केर Families नहीं भूए अपने दोस्त नहीं लिए जिंबेडारिया नहीं लिए साहिव ने अपना क्या थी साइब दालो स्कूरिंग तो सावन ज स्प्रिंग का मतलब है किसी का बच्पन जाना इस चैप्टर के हिसाब से तो इस चैप्टर में किसका बच्पन लिया साहिव आलम का तो चैप्टर हतम होता है आप आप पास इस तरीके के बच्चे हैं तो आप उनकी लिए क्या करते हैं और यह आपकी बुक में से बहुत आते हैं कि बहुत आते हैं फ्लैमिंगों से बहुत आते हैं इसे क्वेश्चन से थेंक यू पेरी मच मिलते हैं